नमस्कार, मैं स्वागत करती हूँ आप सबका Neev Institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम जो है अपनी इस class में बायोलॉजी के IMPORTANT MCQs discuss करने वाले हैं जो आपके कमिंग TET एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो अपनी class में चलने से पहले मैं आपको Neev Institute के बारे में कुछ बता दूँ। जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, mission HPSSC। Mission HPSSC का मतलब है कि Neev Institute Himachal Pradesh staff selection commission और बोर्ड के अंडर आने वाले डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग प्रोवाइड करता है, जिसके under HP clerical, HP patwari, HP police, HP forest guard, HP banking exam and other allied services के एग्ज़ाम शामिल हैं। इस सेशन में मैं स्पेशली बात कर रही हूँ हमारे HP TET के बैच के बारे में। तो Neev Institute ने HP TET की तीनों स्ट्रीम्स आर्ट्स, मेडिकल और नॉन मेडिकल के लिए जो है वो ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं। अगर आप भी हमारे ऑनलाइन कोर्स में शामिल होना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, Neev Institute लिखिए, वहाँ आपको इस तरह का आइकन देखने को मिलेगा, उसको इंस्टॉल कीजिए और अपनी ऑनलाइन class बुक करवाने के लिए हमारे फ़ोन नंबर 94598-02085 पर कॉल करके अपनी ऑनलाइन class जो है वो बुक करवाइए। अगर अब मैं आपको बता दूं कि Neev Institute ज्वाइन करने में आपके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। Benefits of our online and offline classes. सबसे पहला बेनिफिट जो है वो है one week demo free. One week demo free का मतलब है कि अगर आप हमारे इंस्टीट्यूट में ऑनलाइन और ऑफलाइन एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वन वीक तक आपको फ्री डेमो दिया जाएगा, ताकि आप एनालाइज कर पाएँ कि क्या जो टीचर्स यहाँ पे पढ़ा रहे हैं वो आपके लिए हेल्पफुल है, क्या टीचर इतने कैपेबल हैं कि वो आपको आपके एग्ज़ाम की प्रेपरेशन करवा सकते हैं या नहीं। इसके लिए जो है वो वन वीक डेमो फ्री रखा हुआ है। उसके बाद आप एनालाइज करके एडमिशन ले सकते हैं अथवा क्विट कर सकते हैं। इसके अलावा daily classes, weekly test and quizzes and doubt removal session भी रहता है। एक और थिंग जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है वो है 20% discount for BPL students. Neev Institute ने 20% डिस्काउंट रखा है बीपीएल स्टूडेंट्स के लिए, ताकि वो अपनी पढ़ाई जो है वो रेगुलर रूप से कर सकें। तो अगर मैं HP TET की फ़ीस की बात बताऊं तो वो रहेगी वन ट्रिपल नाइन रुपीज़ और इस रुपीज़ में भी हम जो है, सॉरी वन ट्रिपल नाइन मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, आ, वन सॉरी अप्रॉक्सीमेट जो हमारी फ़ीस रहेगी वो रहेगी टू थाउजेंड रुपीज़, जो है वन ट्रिपल नाइन रुपीज़। इस फ़ीस में भी जो है वो हम जो है वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो है वो बीपीएल स्टूडेंट्स को दे रहे हैं।
आप HP TET के बारे में मैं बता दूं कि केमिस्ट्री और बायोलॉजी का सेक्शन जो है वो मेरे पास रहेगा। मैं आपको HP TET में केमिस्ट्री और बायोलॉजी की प्रेपरेशन करवाऊंगी। तो चलिए चलते हैं अपनी एमसीक्यूज़ की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको क्वेश्चन नंबर वन है, which of the following is called amphibians of the plant kingdom. कि प्लांट किंगडम के एम्फीबियंस कौन से हैं? आपको पता है एम्फीबियंस क्या होते हैं, जिनका लाइफ जो है वो वाटर में भी रहती है और अर्थ पे भी, मतलब लैंड पे भी रहती है, वो होते हैं एम्फीबियंस। अब एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कौन से हैं? तो एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम में जनरली बात करूं तो होते हैं ब्रायोफाइट्स। ठीक है, जब हम प्लांट्स की क्लासिफिकेशन करते हैं तो ब्रायोफाइट्स भी होते हैं वहाँ पे। तो प्लांट्स किंगडम के एम्फीबियन होते हैं ब्रायोफाइट्स। लेकिन यहाँ पे जो है वो देखिए आपको ब्रायोफाइट नहीं दिया है आंसर में, दिया है रेड एल्गी, एल्गी एम्फीबियन नहीं है, मॉस। तो मॉस जो है वो ब्रायोफाइट्स का ही एग्जाम्पल है, ये एक ब्रायोफाइट है। ठीक है, और मॉस और लीवर वर्ट्स जो होते हैं वो ब्रायोफाइट्स के एग्जाम्पल होते हैं। तो एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम होते हैं मॉस। ठीक है, ऐसे जनरली आपसे पूछें तो ब्रायोफाइट्स और उसके एग्जाम्पल ही होते हैं मॉस एंड आपके लीवर वर्ट्स। पाइनस जो है आपको पता है जिम्नोस्पर्म्स में आता है, फंजाई आपको पता है ये सेप्रोफिटिक होती है। ठीक है, और ये इनको एम्फीबियंस क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो आपके ब्रायोफाइट्स हैं जिसके अंडर एग्जाम्पल आता है मॉस, ये ग्रो तो करते हैं सॉइल में, लेकिन अपना जो सर्कल है इनका फर्टिलाइजेशन वगैरह का, उसके लिए इनको वाटर चाहिए होता है। तो इनका जो लाइफ साइकिल है वो कम्प्लीटली लैंड पे जो है वो पूरी नहीं होती, इनको वाटर भी चाहिए होता है अपना रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्टिव फेज पूरा करने के लिए। इसीलिए जो मॉसेज हैं ब्रायोफाइट्स के अंडर आते हैं उनको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर है B. Question number two, lichens have symbiotic relationship between. Lichens जो होते हैं वो एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। सिम्बायोटिक एसोसिएशन का मतलब होता है जब दो स्पीसीज जो है वो आपस में आ, मिलकर रहती हैं और एक दूसरे को जो है वो बेनिफिट करती हैं, तो उसको बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो लाइकन्स में आ, जो है वो क्या सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है? तो लाइकन्स एक रिलेशनशिप है एल्गी एंड फंजाई के बीच में। किसके बीच में? एल्गी एंड फंजाई के बीच में। जब एल्गी और फंजाई जो है वो म्यूचुअल रिलेशनशिप में, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहती है तो उसको बोलते हैं लाइकन्स। ठीक है, और एक और एग्जांपल है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का माइकोरहिजा, जिसमें जो है वो एल्गी हायर जो प्लांट्स है उनकी रूट्स में रहती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू के अकॉर्डिंग राइट आंसर है option number B. Next question है फ्यूकोजेंथिन इज फाउंड इन। देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए फ्यूकोजेंथिन है क्या। तो फ्यूकोजेंथिन जो है वो पिगमेंट है।
जो है, जो प्लांट्स वगैरह में पाई जाती है, लेकिन मेनली ये पिगमेंट जो है वो एल्गी में पाई जाती है। और कौन सी एल्गी में पाई जाती है? ये पाई जाती है आपकी ब्राउन एल्गी में। फ्यूकोजेंथिन एक पिगमेंट है जो पाई जाती है ब्राउन एल्गी में। रेड एल्गी में जो है वो इरिथ्रोफाइकोसिन पाई जाती है, ठीक है। ग्रीन एल्गी में क्लोरोफिल ए एंड बी पाई जाती हैं, ठीक है। और ब्लू ग्रीन एल्गी साइनोबैक्टीरिया ये मोनेरा के अंडर आता है। तो fucoxanthin is is a pigment that is found in brown algae. Question number four है, fluid medium of blood is, ठीक है, ब्लड का फ्लूइड मीडियम क्या है? तो आपको पता है ब्लड में आपके डब्ल्यू बी सीज होते हैं, इरिथ्रोसाइट्स होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, लेकिन जो फ्लूइड मीडियम होता है ब्लड ब्लड का, जिसमें ये सारी चीज़ें प्रेजेंट रहती हैं, उसको बोलते हैं प्लाज्मा। क्या बोलते हैं? प्लाज्मा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है option number C, fluid medium of blood is plasma. Next question है, diatoms the chief producers of ocean belong to group, ठीक है, कि जो डायटम्स होते हैं वो चीफ प्रोड्यूसर्स हैं ओशंस का, ठीक है। प्रोड्यूसर आपको पता है जो प्रोड्यूस करते हैं फूड चेन में, ठीक है। तो diatoms of chief producer of ocean belong to group Chrysophyta, ठीक है, जो ग्रुप है हमारा उसको क्राइसोफाइटा को ये बिलोंग करते हैं। डायनोफ्लैजिलेट्स को ये बिलोंग नहीं करते क्योंकि इसमें फ्लैजिलेट फ्लैजिला वाले जो है वो वही जो है वो एनिमल्स बिलोंग करते हैं, ठीक है। यूग्लिनोइड्स जो है वो अमीबा एंड यूग्लिना, मतलब सॉरी यूग्लिनोइड्स जो है वो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट हैं, ठीक है। स्लाइम मोल्ड्स भी अदर उसमें आते हैं, लेकिन डायटम्स जो है वो जो एग्जाम्पल है आपका ग्रुप वो है क्राइसोफाइटा का, ठीक है। आगे है question number six, which of the following is not present in eukaryotic cell, ठीक है। यूकैरियोटिक सेल में क्या प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। तो पहले तो पता होना चाहिए यूकैरियोटिक सेल क्या होती है। यूकैरियोटिक सेल जो होती है वो कौन सी होती है? देखिए प्लांट सेल और एनिमल सेल जो है वो यूकैरियोटिक सेल होती है। अब इन्होंने पूछा है कि यूकैरियोटिक सेल में क्या प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है वेल ऑर्गेनाइज्ड, यहाँ पे एक वर्ड मिसिंग है न्यूक्लियस, ठीक है। वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस वो तो एक पहचान है यूकैरियोटिक सेल की, क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल में जो है वो वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता, स्कैटर्ड रहता है वो साइटोप्लाज्म में, ठीक है। तो ये तो सही है। हमसे पूछा गया है which of the following is not present in eukaryotic cell. Eukaryotic cell में क्या प्रेजेंट नहीं है? वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं जी, ये बिल्कुल प्रेजेंट होता है। राइबोसोम्स ऑफ एटीएस ये भी प्रेजेंट होता है यूकैरियोटिक सेल में। Mitochondria, mitochondria is most important thing, sorry structure of eukaryotic cell, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया को जो है वो सेल का uh, जो है वो पावर हाउस कहते हैं, ठीक है। राइबोसोम्स ऑफ सेवेंटी एस ये प्रेजेंट नहीं होता है यूकैरियोटिक सेल में, ये प्रेजेंट होता है आपकी प्रोकैरियोटिक सेल में, ठीक है। तो आपके क्वेश्चन के according which of the following is not present in eukaryotic cell, that is option number D, ribosomes of seventy S ribosome जो है वो यूकैरियोटिक सेल में नहीं प्रेजेंट होता, ये फीचर है आपकी प्रोकैरियोटिक सेल का। Next question, question number seven, temporary finger like projection on amoeba are called. देखिए अमीबा जो है आपका सिंगल सेल्ड होता है और उसमें जो है वो एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जैसे वो इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो उसमें जो है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है मूवमेंट के लिए, ठीक है। ये इस तरह से मतलब उसके फिंगर टाइप, उसको हम बोलते हैं स्यूडोपोडिया। क्या बोलते हैं? स्यूडोपोडिया। तो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जो अमीबा की होती है उसको बोलते हैं स्यूडोपोडिया। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो राइट आंसर है cell wall, cell membrane, pseudopodia, cilia, ठीक है। तो सेल वॉल तो पता है आपको एनिमल सेल में प्रेजेंट होती है, सेल मेम्ब्रेन प्लांट सेल में होती है, स्यूडोपोडिया जो है वो अमीबा में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है जो उसकी मूवमेंट की हेल्प करती है, उसको खाना एनगल्फ करने में हेल्प करती है, ठीक है। सीलिया तो आपको पता है ये मूवमेंट में हेल्प करता है, ठीक है। Question number eight, sweet potato is homologous to. Sweet potato जो है वो किसके होमोलोगस है? तो होमोलोगस क्या होते हैं? होमोलोगस ऑर्गन्स वो होते हैं जो देखने में सेम होते हैं, which are similar in structure but perform the different function, वो होते हैं हमारे homologous organ which are similar in structure but perform the different function. तो, तो यहाँ पे पूछा गया है स्वीट पोटैटो किसका होमोलोगस है, ठीक है। तो आपसे जो है वो टेट के एग्जाम में एनिमल्स के भी होमोलोगस ऑर्गन पूछे जाते हैं और प्लांट्स के भी। तो sweet potato is homologous to option number A potato, colocasia, ginger and turnip. तो स्वीट पोटैटो जो है वो टर्निप का जो है वो होमोलोगस है, ठीक है। किसका होमोलोगस है स्वीट पोटैटो? टर्निप का, जो सेम है स्ट्रक्चर में लेकिन उनका फंक्शन जो है वो डिफरेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन पेरियंथ, पेरियंथ पूछा गया है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए पेरियंथ क्या होता है। तो पेरियंथ जो स्ट्रक्चर होता है वो आपके फ्लावर में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो पेरियंथ में क्या होता है, जो जो आपका फ्लावर है, ठीक है, तो सब आ, मतलब आपका फ्लावर जो है वो इस तरीके से शुरू होता है, फिर आपको पता है वहाँ पे ग्रीन कलर्स होते हैं, कैलिक्स होता है, फिर पेटल्स होते हैं। तो यहाँ से जो आपका फ्लावर शुरू होता है इसको बोलते हैं हम पेरियंथ। क्या बोलते हैं? पेरियंथ, ठीक है। और इस स्ट्रक्चर की एक खास बात है कि यहाँ पे आप सेपल और पेटल में जो है वो डिफरेंस नहीं कर सकते, क्योंकि सेपल क्या होती हैं, green parts of plants and petals coloured part. लेकिन यहाँ पे जो है वो प्लांट जो आपका फ्लावर है वो शुरू ही होता है, तो यहाँ पे डिस्टिंक्शन नहीं होती सेपल और पेटल के बीच में। तो in perianth no distinction between sepal and petal. Perianth वो पोर्शन है फ्लावर का जिसमें डिस्टिंक्शन नहीं होती सेपल एंड पेटल्स की, ठीक है।
आगे है question number ten, trophic level in eco ecosystem are formed by. जो ट्रॉफिक लेवल है इकोसिस्टम में वो किसके द्वारा बने होते हैं? तो आपको पता है किसी इकोसिस्टम में ट्रॉफिक लेवल बनते हैं ऑर्गेनिज्म से जो वो उस फूड चेन को बिलोंग करते हैं। जैसे सबसे पहले आते हैं आपके जो इकोसिस्टम है उसमें आते हैं आपके प्रोड्यूसर्स, ठीक है, फिर कंज्यूमर्स आते हैं। तो जो आपका इकोसिस्टम है वो किससे बना होता है? तो वो बना होता है organism linked in food chain, और वो कुछ भी हो सकते हैं, आपके बैक्टीरिया होते हैं सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं, हर्बीवोरस होते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन नंबर टेन के अकॉर्डिंग राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए कि trophic level in ecosystem are formed by organism linked in food chain, और वो कुछ भी हो सकते हैं, आपके प्लांट्स हो सकते हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं, हर्बीवोरस हो सकते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर है option number A. Next question है wild life symbol of W W F is. तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है। तो wild life symbol of W W F जो है वो क्या है, ठीक है, बहुत बार tet के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, आई थिंक ये सबको आता होगा। Option number A red panda, जो wild life symbol of W W F is red panda. Next question है question number twelve, T lymphocytes are produced in. T lymphocytes कहाँ प्रोड्यूस होते हैं? सबसे पहले मैं आपको बता दूँ टी लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं। देखिए हमारे ब्लड में होते हैं और ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। जब कोई बाहर से एंटीजन या वायरस हमारी बॉडी को मतलब हार्म करता है तो ये इससे लड़ते हैं। तो ये पूछा गया है कि वो बनते कहाँ पे हैं। They are produced in the bone marrow. कहाँ बनते हैं वो? They are produced in the bone marrow. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर है option number B. Next question है yeast is used in the production of. Yeast जो होते हैं वो किसकी प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं? Citric acid and lactic acid नहीं, bread and beer, cheese and butter, lipase and pectinase, ठीक है। तो जो ईस्ट होता है, ठीक है, वो बनाता है आपका जो मतलब बैक्टीरिया होता है वो आपकी मतलब यहाँ पे जो फॉर्मेशन के काम आता है, ठीक है, तो वो आता है चीज़ एंड बटर में। किस में आता है? सॉरी, चीज़ एंड बटर में नहीं आता, वो आता है ब्रेड में एंड बियर बनाने में ईस्ट जो है वो काम आता है, क्योंकि ये जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं ब्रेड और बियर से रिलेटेड, ठीक है, यहाँ पे जो है ये बहुत काम आता है ईस्ट, ब्रेड और बटर में, ब्रेड और बियर बनाने में काम आता है, क्योंकि ये फर्मेंटेशन करता है, ठीक है, फर्मेंटेशन से ही ब्रेड एंड बियर जो है वो बनती है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ईस्ट जो है वो फर्मेंटेशन के काम आता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है synapses occur in this stage. Synapses कौन सी स्टेज में होती है? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए साइनेप्सिस होती क्या है।
साइनेप्सिस होती है कि जब मियोसिस में जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं उनकी पेयरिंग होती है तो उसको बोलते हैं साइनेप्सिस। साइनेप्सिस का मतलब होता है पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है। क्या होता है synapsis? Pairing of homologous chromosome, ठीक है। और साइनेप्सिस कौन सी स्टेज में होती है? तो आपको पता है मियोसिस जो प्रोफेज है उसकी चार मेन फेजेस होती हैं, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. लेकिन यहाँ पे साइनेप्सिस पूछा है तो वो होती है हमारी सेकंड फेज जो होती है, ठीक है, लेप्टोटिन के बाद आती है जाइगोटीन। तो जाइगोटीन में जो है वो साइनेप्सिस होती है और साइनेप्सिस मियोसिस का पार्ट है और ये होती क्या है? पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स, ठीक है। जब पेयरिंग हो जाती है, जब जो न्यूक्लियस न्यूक्लियर मटेरियल है आपका उसमें जो है वो क्रोमोसोम अलग अलग होकर पेयर हो जाते हैं, ऐसे स्कैटर्ड होते हैं ना वो न्यूक्लियस के अंदर, लेकिन जब पेयरिंग होती है तो उस प्रोसेस को बोलते हैं साइनेप्सिस और वो होती है जाइगोटीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है the bone is called as yes bone. Yes bone जो है वो कौन सी बोन होती है, ठीक है। तो यस बोन के बारे में बता दूं, ये हमारे जो है वो वर्टिब्रा में होती है, ठीक है, वर्टिब्रा में होती है। और हमारा फर्स्ट वर्टिब्रा होता है एटलस और सेकंड होता है एक्सिस, ठीक है। तो यस बोन किसको बोलते हैं? यस बोन बोलते हैं एटलस को, ठीक है। यस बोन जो है हमारा फर्स्ट वर्टिब्रा है, ठीक है, और इसको बोलते हैं एटलस, और जो यस बोन भी इसको बोलते हैं। और नो बोन होती है हमारी एक्सिस, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में है, आपको इसका भी पता होना चाहिए, जो होती है हमारा सेकंड वर्टिब्रा। तो yes bone is the atlas bone, ठीक है। और एक्सिस जो होती है वो सेकंड बोन होती है वर्टिब्रा की, वो होती है नो बोन। और हाइवाइड बोन जो होती है ये हमारे फेस में होती है, ठीक है, मैंडिबल और ये जो है हमारे जॉज होते हैं, ठीक है, ये हमारे स्कल की जो है वो बोन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यस बोन होती है एटलस। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteen, pick up the wrong statement. आपको रॉन्ग स्टेटमेंट जो है वो फाइंड आउट करनी है। सबसे पहला है cell wall is absent in Animalia. Cell wall जो है एनिमल्स में एब्सेंट होती है, सही है, एनिमल्स में सेल वॉल नहीं होती, एनिमल में सिर्फ क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। हमें रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड आउट करनी है, ये तो सही है। Nuclear membrane is present in Monera, ये स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो मोनेरा में नहीं होती है। मोनेरा जो है वो मेम्ब्रेन न्यूक्लियर जिनका न्यूक्लियर मटेरियल है वो ऐसे ही स्कैटर्ड होता है उनके जो साइटोप्लाज्म है वहाँ पे, ठीक है, और वहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है, ठीक है। सम फंजाई आर एडिबल, हाँ सम फंजाई एडिबल होती है, मशरूम इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है।
और फोर्थ ऑप्शन है protist are unicellular eukaryotic organism. हाँ, जो प्रोटिस्ट होते हैं वो यूकैरियोटिक होते हैं, लेकिन कौन से यूकैरियोटिक होते हैं? यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होते हैं। तो यहाँ पे जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो है option number B, nuclear membrane is present in Monera. ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। मोनेरा में जो है वो जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है उसके अराउंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है। Question number 17, polocytes are formed during. जो पोलोसाइट्स हैं वो कहाँ होते हैं, पाए जाते हैं? देखिए पोलोसाइट्स को कई बार जो है वो पोलर बॉडीज भी कहा जाता है, ठीक है। जो आ, हमारे पोलोसाइट्स होते हैं उनको जो है वो पोलर बॉडीज़ भी कहा जाता है। और वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? वो प्रेजेंट होते हैं ऊजेनेसिस में। जब जो है ऊजेनेसिस होती है तो पोलोसाइट्स और पोलो, पोलर बॉडीज़ बनती हैं, पर वो फर्टिलाइजेशन नहीं करती, फर्टिलाइज नहीं होती है। तो आपको पता होना चाहिए जो पोलर बॉडीज़ हैं, पोलोसाइट्स, वो ऊजेनेसिस में जो है वो फॉर्म होते हैं जब एग न्यूक्लियस बनता है तभी पोलोसाइट्स बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर है option number D, oogenesis. Question number 18 है superiority, superiority of hybrid over parents, ठीक है। तो सुपीरियरिटी जब हाइब्रिड की होती है पेरेंट्स पे तो उसको हम क्या बोलते हैं? देखिए जब हम पेरेंट्स का को जो है वो किसी और के साथ जो है क्रॉस करवा के एक नई जेनेटिकली इम्प्रूव्ड हाइब्रिड जो नई स्पीसीज बनाते हैं उसको हाइब्रिड बोलते हैं। तो superiority of hybrid over parent is hybrid vigour, lethality, heterosis, ठीक है। तो इसके लिए दो टर्म यूज करते हैं हम, हाइब्रिड विगर एंड हिट्रोसिस, ठीक है। ये सुपीरियरिटी बताती है हाइब्रिड का ओवर पेरेंट्स। तो इस क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। हाइब्रिड विगर भी बोलते हैं और उस प्रोसेस को हिट्रोसिस भी बोलते हैं जब हम पेरेंट्स से अच्छी क्वालिटी वाली जो है वो स्पीसीज जो है वो हाइब्रिड करके बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the plant hormone that inhibits the growth of the plant. ऐसा प्लांट हार्मोन जो प्लांट की ग्रोथ को इनहिबिट करता है। ऑप्शन नंबर ए जिब्रेलिन्स। देखिए जिब्रेलिन्स जो है वो एक ग्रोथ हार्मोन है, ऑक्सिन भी ग्रोथ हार्मोन है। Option number C abscisic acid. Abscisic acid is the right answer क्योंकि ये ग्रोथ इनहिबिटर जो है वो हार्मोन है। जो प्लांट ग्रोथ हार्मोन है वो है जिब्रेलिन्स एंड ऑक्सिन, और जो इनहिबिटर है वो है एब्सिसिक एसिड, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर है option number C. Next question है the embryonic stage is resemble a mulberry fruit, ठीक है। मलबरी फ्रूट, मलबरी आप देखा होता है शहतूत जो का जो फ्रूट होता है। तो एम्ब्रियोनिक स्टेज आपको पता है जब फर्टिलाइजेशन होती है स्पर्म और एग की तो जाइगोट बनता है, ठीक है। तो उसकी जो है वो फर्दर डेवलपमेंट स्टेजेस आती हैं। तो ऐसी कौन सी स्टेज है जो मलबरी फ्रूट की तरह दिखती है स्ट्रक्चर में, तो वो होती है मॉरुला। कौन सी स्टेज होती है? मॉरुला, ठीक है। ये सारी एम्ब्रियोनिक स्टेज है, लेकिन जो मलबरी फ्रूट से रिजेंबल करती है स्टेज वो होती है मॉरुला स्टेज, ठीक है। तो आई थिंक ये जो वीडियो था ये आपके कमिंग टेट एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you and have a nice day.